नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। इस चैनल के माध्यम से आप लोगों को विद्यार्थी जीवन से संबंधित सभी सूचनाएँ प्रदान की जाती हैं। उसी क्रम में आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे एडेड जूनियर हाई स्कूल भर्ती की। इसके बाद में हम लोग बात करने वाले हैं प्राथमिक शिक्षक भर्ती और उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की। लास्ट में हम लोग बात करने वाले हैं उत्तर प्रदेश दरोगा भर्ती की। चूँकि इस केस की आज सुनवाई होनी थी, क्या सुनवाई हुई, क्या हुआ, इसकी पूरी जानकारी। तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें, शेयर कर दें और जिन छात्रों ने चैनल को अभी भी सब्सक्राइब ना किया हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि आप लोगों को भी इसी तरीके की ऑथेंटिक अपडेट सबसे पहले मिलती रहे। आगे बढ़ने से पहले एक और सूचना कि अगर आप लोगों ने target with P S Parihar app को डाउनलोड ना किया हो, जो भारत की सबसे बड़ी टेस्ट सीरीज ऐप है, तो इस ऐप को जरूर डाउनलोड कर लें। इस ऐप में भारत के सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के टेस्ट सीरीज, पुराने मॉक टेस्ट इत्यादि उपलब्ध करा दिए गए हैं। जैसे यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, सिविल सर्विसेज में भारत, भारत के जितने भी स्टेट के पीसीएस के एग्जाम होते हैं, डिफेंस में C D A, N D A, U P S I, M P S I, Bihar S I सबके टेस्ट सीरीज पुराने पेपर दिए हुए हैं, railway, banking, TET C TET. तो इस टेस्ट सीरीज में अगर आप लोगों को भाग लेना हो तो वीडियो जैसे ही वीडियो शुरू होगा वैसे ही आप लोग अपनी एक ईमेल आईडी और एक जो है आप उसमें अपना नाम और अपनी परीक्षा का नाम कमेंट बॉक्स में दीजिए और आपकी ईमेल पर एक एक्टिवेशन की भेज दी जाएगी। जो सबसे पहले कमेंट करेगा पांच लोग, उन पांच लोगों को मैं ईमेल, अ, उनकी ईमेल में एक एक्टिवेशन की दे दूंगा, जिसमें वो तीन महीने तक बिल्कुल निःशुल्क जितनी भी भारत की परीक्षाएं सबके जो टेस्ट सीरीज हैं वो उनको मिल जाएंगे। इसका उपयोग विद्यार्थी target with P S Parihar dot com website पर भी कर सकते हैं और target with P S Parihar app पे भी कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। अ, सबसे पहले जो सूचना है वो एडेड जूनियर हाई स्कूल भर्ती की ब्रेकिंग न्यूज है। आज इस केस की सुनवाई होनी थी, बहुत सारे विद्यार्थी, अ, कोर्ट चले गए थे। ये याचिका युवा मंच के द्वारा डाली गई थी। युवा मंच की तरफ से ये कहना था कि जब एन सी टी ई ने प्राथमिक शिक्षक भर्ती में स्नातक में 50% की अनिवार्यता हटा दी है तो पी एन पी ने 50% की अनिवार्यता को क्यों रखा है, ये पूरी तरीके से अवैध है। तो आज हाईकोर्ट ने आदेश दे दिया है और इन विद्यार्थियों को मौका मिल गया है। अभी फिलहाल याची लाभ मिला है और फिर से आवेदन एडेड जूनियर हाई स्कूल के होंगे। जो विद्यार्थी जिनका 50% से कम नंबर है वो विद्यार्थी फिर से आवेदन, आवेदन करेंगे, लेकिन जो परीक्षा है वो आपकी समय से होने के पूरे पूरे आसार है। 17 अक्टूबर से ही आपकी परीक्षा होगी। बहुत कम स-, जो समय इन विद्यार्थियों को दिया जा रहा है। लिखा है जूनियर एडेड मामले में 50% की बाध्यता हम याचियों के लिए हट गई है। 7 अक्टूबर तक फॉर्म जमा होंगे। हमारी परीक्षा जो है वो 17 को ही होगी। तो इन विद्यार्थियों को दोबारा मौका दिया गया। हालांकि अभी एडेड जूनियर के एडमिट कार्ड जारी नहीं हुए हैं, इसलिए अभी कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, इनका आवेदन फिर से होगा। लेकिन बस बात वही है कि आजकल हाईकोर्ट से जितने भी आदेश आते हैं उसमें केवल और केवल याची लाभ ही दिया जा रहा है, पता नहीं क्यों।
जबकि कोर्ट को ये सोचना चाहिए कि हर छात्र जो है वो याची नहीं बन सकता है। बहुत सारे छात्रों को पता नहीं चलता, बहुत सारे जो छात्र होते हैं उनके पास पैसा नहीं होता है। फिलहाल आर्डर तो आर्डर है, मैंने आपको आज की अपडेट दे दिया है कि जो है इन विद्यार्थियों को मौका मिला है, फिर से आवेदन होंगे जिनके 50 प्रतिशत से स्नातक में कम नंबर है। अगली सूचना है प्राथमिक शिक्षक भर्ती की। प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए आज बहुत सारे विद्यार्थियों ने ट्विटर अभियान किया और साथ में युवा मंच की तरफ से एक पत्र भी भेजा गया है मुख्यमंत्री को। ये ये आप लोग पत्र देख सकते हैं, मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश शासन सर्व शिक्षा अभियान के प्रोजेक्ट अप्रूवल यानी कि पीएबी में 22 अप्रैल 2016 को प्रस्तुत आंकड़ों के अनुसार एक लाख अंठावन हजार प्राथमिक, मैं दूसरा दिखाता हूं आप लोगों को, इसमें साफ नहीं है। ये देखिए, ये साफ है जो प्रेस विज्ञप्ति जारी की गई है, जो पत्र में लिखा है वही बातें यहाँ पर भी हैं कि सर्व शिक्षा अभियान के प्रोजेक्ट अप्रूवल बोर्ड में 22 अप्रैल 2016 को प्रस्तुत आंकड़ों के अनुसार प्रदेश के एक लाख अंठावन हजार प्राथमिक व उच्च प्राथमिक विद्यालयों में कुल सृजित सात लाख उनसठ हजार नौ सौ अंठावन के सापेक्ष पाँच लाख पचासी हजार दो सौ बत्तीस जो है शिक्षक कार्यरत थे। ये पाँच लाख दो सौ पचासी या पाँच लाख पचासी हजार दो सौ बत्तीस शिक्षक कार्यरत थे। बाईस अप्रैल 2016 को जो पहली वाली पीईबी की जो रिपोर्ट जारी हुई थी, लिखा शासन के द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार मौजूदा सरकार में बेसिक शिक्षा में परिषदीय विद्यालयों में बच्चों की संख्या में काफ़ी इजाफा हुआ है, लेकिन जो आंकड़े पेश किए गए हैं उनमें प्राथमिक और उच्च प्राथमिक विद्यालयों में शिक्षकों की मौजूदा संख्या केवल तीन लाख उन्यासी हजार बताई जा रही है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कितना बड़ा विरोधाभास है। पहले जो कार्यरत शिक्षक थे वो थे पाँच लाख पचासी हजार आज से लगभग चार पाँच साल पहले। अब जो मौजूदा शिक्षक हैं प्राथमिक और उच्च प्राथमिक में वो तो तीन लाख उन्यासी हजार। तो डायरेक्ट आप लोग देख सकते हैं ये आंकड़े वेबसाइट पर मौजूद हैं, स्कूली शिक्षा वाली वेबसाइट में। तो जब यहीं से अध्यापकों की जो कमी है हो गई है, पिछले लगभग दो लाख की कमी आ गई है पिछले चार साल में, तो जो संख्या ज़्यादा बताई जा रही है वो कैसे हो सकती है? आप चाहे शिक्षा मित्रों को पहली बात तो जोड़ ही नहीं सकते हैं। 2022 में पैरा टीचर शिक्षा मित्र नहीं रहेंगे। नई शिक्षा नीति के अनुसार संविदा संविदा की जो भर्ती है वो नहीं होगी, ना उसको माना जाएगा, केवल नियमित अध्यापकों को ही अध्यापक माना जाएगा। यहाँ पर लिखा है कि यहाँ पर इन आंकड़ों की तुलनात्मक अध्ययन से स्पष्ट है कि मौजूदा समय में अप्रैल 2016 के सापेक्ष तकरीबन 2 लाख जो शिक्षक के पद हैं वो कम है, लेकिन केंद्र सरकार शिक्षा मंत्रालय के स्कूली शिक्षा साक्षरता विभाग के हवाले से मीडिया में एक जो खबर है वो प्रकाशित की गई है कि करीब अस्सी हज़ार जो शिक्षक है वो सरप्लस हैं। यह बात समझ में नहीं आ रही है। पहले लगभग पाँच लाख पचासी हज़ार शिक्षक थे और आज की जो डेट है उसमें तीन लाख उन्यासी हज़ार शिक्षक जो हैं वो पूरे उत्तर प्रदेश में हैं। तो दो लाख की जब कमी है तो ये अस्सी हज़ार कहाँ से आ गए? शिक्षा मित्र तो पहले भी थे, 2016 में भी थे। यह समझ से परे पिछली सरकार के सापेक्ष भी एक बेसिक शिक्षा विभाग में दो लाख से ज़्यादा शिक्षकों की कमी आने के बावजूद इतने बड़े पैमाने पर रिक्त पदों को भरने में उत्तर प्रदेश सरकार और बेसिक शिक्षा विभाग की कतई दिलचस्पी नहीं है। इन रिक्त पड़े पदों के संबंध में उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा निर्णय लेने के बावजूद भी एक कमेटी बनाकर के पूरे मामले को बेवजह जटिल बनाने की कोशिश की जा रही है। पुनः आपके संज्ञान में लाना चाहेंगे कि अड़सठ हज़ार पाँच सौ उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती से बेसिक शिक्षा में शिक्षकों की संख्या में कोई इजाफा नहीं हुआ, बल्कि इससे तो अभी भी अपने आपके जो कार्यकाल में सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर एक लाख सैंतीस हज़ार शिक्षकों की बर्खास्तगी के एवज में रिक्त हुए पदों की भरपाई भी नहीं हो पाई है। यानी कि जो शिक्षा मित्र के जो पद है वो भी तक पूरे नहीं किए जा जा सके हैं। केवल एक लाख बीस हज़ार भर्ती ही हुई है और इसमें मांग की गई है कि जल्दी से जल्दी जितने भी रिक्त पद हैं स्वीकृत सभी पदों को पूरा करने की कृपा करें। भवदीय राजेश सचान युवा मंच। तो जो जो पद हैं उत्तर प्रदेश में स्वीकृत 2016 की रिपोर्ट में सात लाख उनसठ हज़ार इन पदों को पूरा किया जाए, भर्तियों के द्वारा एक पूल बना करके भर्तियाँ शुरू की जाएँ। इसी ईमेल भी किया गया है और यहाँ पर मुख्यमंत्री को युवा मंच के द्वारा ट्वीट भी किया गया है। और अब हम लोग बात करते हैं दरोगा भर्ती की। दरोगा भर्ती के बारे में ये देखिए, ये केस का स्टेटस लिखा हुआ है दो सितंबर का और ये आप लोग देख सकते हैं इस केस की जो सुनवाई है वो पाँच अक्टूबर को ये आज की डेट में हुई है। मनोज कुमार वर्मा की बेंच थी, दीपक वर्मा और भी बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर दी गई हैं नीचे। चूँकि 20 अक्टूबर से जो एग्जाम है दरोगा भर्ती का उसकी सुगबुगाहट है, इसका जो हवाला है वो कोर्ट में दिया गया है, इसलिए कोर्ट ने अब इसकी लगातार सुनवाई करने का फैसला लिया है। पाँच तारीख के बाद कल सुनवाई होती नहीं है, अगली जो डेट है वो परसों लगा दी गई है, सात तारीख को सुनवाई होगी। और इसी के संबंध में जो पिछला ये आर्डर था जो तीस तारीख का, वो आर्डर भी कल अपलोड कर दिया गया है। यहाँ पर देख सकते हैं कोर्ट नंबर उनतालीस में जो डिफेक्टिव चला गया था, ये दीपक कुमार सिंह एंड अदर्स, ये देखिए ये पूरा केस मनोज कुमार गुप्ता और ऑनरेबल दीपक वर्मा, ये आर्डर भी कल का आ गया है और इसमें पाँच तारीख के लिए कहा गया था। और इन विद्यार्थियों के जो अधिवक्ता हैं वो अनूप त्रिवेदी हैं, आप लोग जानते होंगे जो प्रयागराज के हैं, बहुत अच्छे वकील हैं। आज लगभग आधे घंटे से ज़्यादा सुनवाई हुई, बहुत सारे जो तर्क हैं वो विद्यार्थियों की तरफ से रखे गए हैं जो उम्र सीमा की लगातार मांग कर रहे हैं। देखते हैं सात तारीख को क्या होता है और उसके बाद में आठ तारीख को जो है वो सुप्रीम कोर्ट में भी सुनवाई हो सकती है। तो ठीक है दोस्तों, ये हो गया आज का वीडियो। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा, अगली सूचना है वो उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की है। यूपी ट्रिपल एस सी के लिए आज कुछ छात्र गए थे अधीनस्थ सेवा चयन आयोग पीका भवन, लेकिन छात्रों की संख्या कम थी, इसलिए ना तो किसी अधिकारी से वार्ता हो पाई और ये जो छात्र हैं आज वापस आ गए। इसमें आज के धरना प्रदर्शन में खासतौर से जो जो छात्र थे वो आंसू लिपिक यानी जो भर्ती हुई थी पुरानी एक शॉर्ट हैंड की, केवल वो विद्यार्थी आज गए थे और कुछ छात्र मंडी के भी थे। यूपी ट्रिपल एस सी के कर्मचारियों से तो बात नहीं हो, हो सकी, लेकिन जो प्रशासनिक अधिकारी थे यानी कि जो पुलिस के कर्मचारी थे उन्होंने यही बात बताई जो पिछले धरना प्रदर्शन में बताई गई थी कि यूपी ट्रिपल एस सी एक बहुत जल्दी परीक्षा कैलेंडर जारी करेगा, उसमें आपकी परिणाम जो होंगे उसके बारे में भी जानकारी दी जाएगी और परीक्षाओं के बारे में भी जानकारी दी जाएगी। तो ठीक है दोस्तों, ये हो गया आज का वीडियो। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दें। जिन छात्रों ने चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो सब्सक्राइब कर लें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।